हेलो दोस्तों मेरा नमेलन यार आप देख रहे है क्रिटी पिटी अन्बॉक्स तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाली हो कि घर पर क्रीम बिस्केट्स कैसे बनाते हैं तो सबसे पहले हम लोग दो मेरी कूल बिसकेट लेंगे और उनके बीच में हम लोग चॉकलेट लगाएंगे और हागर आप लोगों को चॉकलेट कैसे बनाना वो सीखना है तो कॉमेंट जरूर कीजिएगा तो पहले हम लोग शमच से अच्छे से चॉकलेट लगा लेंगे और जब सब पूरा चॉकलेट लग जाएगा तो दूसरी कीट लेकि उसको पूरे बिसकेट पर कवर करेंगे जैसे मैं अब ही कर रही हूँ फिर पूरा कवर होने के बाद और दूसरी बिस्किट से तबाह देंगे ऐसे और आप देख सकते हैं कि पूरे बिस्किट पर अब चौकलेट लग चुका है तो आप हम लोग इस पर क्रीम लगाएंगे तो क्रीम भी लग चुकी है अब चली से डेकोरेट करते हैं तो इसके लि स्प्रिंकल्स या और भी कुछ डाल सकते है डेकोरेट करने के लिए पर मैं यह कर रही हूं तो अब यह भी पूरा क्रश हो चुका है अब चली इसको क्रीम बिस्किट पर डाल करें तो मुझे तो चौकलेट बहुत ज्यादा पसंद है तो मैं बहुत सारा डाल रही हूं मैं और चोकलेट मैं उरका भी आ लाहिं मैं बने के लिए बहुत बाद बहुत ज्यादा यमी लगा हूं तोब मैं इसके बीच मैं खार्ट उहीं चेरी या कुछ और भी डाल सकते हैं чॉक्लेट डाल रहा हैं और फिर अब इसको कम ते कम 10-15 मिनित तक फ्रीजर में रख दें और पिसके बाद दूसरे प्लेट में शिफ्ट कर लेंगे तो अब इसे फ्रीजर में करीब 15 मुन हो गया है तो मैं एक चाकू से इसको दूसरे प्लेट में शिफ्ट कर रही हूं और आप देख सकते हैं यह कितना बढ़िया दिख रहा है और इसका टेस्ट भी बहुत ही यमी होने वाला है देखिए कितने अच्छे से बना और कितना अच्छा दिख रहा है मैरीगोल बिस्कित हम लोगों के घर में हर समय रहती है गारोग जाये क्री में बिस्किट बना सकते हैं हम लोग के ममें पापा को आप लाने के लाड़ ज़रूरत नहीं है हम लोग जब चाहें, मेरी गोल बिसक्ट से बना सकते हैं और यह बहुद जाली बन जाता है तो आप लग भी जाहिए जल्दी से बनाएए मैं तो चव्री से खायर क्षैम्स को खानें कि मैं तो वेट नहीं कर पांगी और ये बहुत जादा यमी है बहुत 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 जादा यमी है और आप देख सकते हैं कि इसके लियर्स कितने अच्छे से दिख रहे हैं पहले बिस्केट फिर चॉकलेट का वो लियर्स वापस बिस्केट फिर क्रीम और आप सोच नहीं सकते हैं यह कितना यमी था तो आप लोग भी जाएए जल्दी से बनाएए इसको और ऐसी यह और वीडियोज के लिए हम लोग के चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजेगा और अब मैं मिलती हूँ आप से हम लोग की अगली वीडियो में तंस for watching, bye bye